ABPS NEWS.
नमस्कार, मैं दिव्यांशी ABPS न्यूज़ के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत करती हूं। आज हम बात करेंगे गांव की समस्याओं के बारे में। आज हमारे साथ है बलिया से भाजपा विधायक सुरेंद्र नाथ सिंह। नमस्कार विधायक जी,
हाँ, नमस्कार।
बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। विधायक जी, जैसे देखा जा रहा है हमारे देश को आज़ाद हुए सत्तर वर्ष से ज़्यादा हो गया है, परंतु गांव की स्थिति जो पहले थी वही अब भी, इसका कारण क्या है?
पत्रकार महोदया, कारण बिल्कुल स्पष्ट है। सामाजिक जीवन में जो प्रजातांत्रिक व्यवस्था है, प्रधान से लेकर के प्रधानमंत्री तक, यदि इन लोगों में ईमानदारी नहीं आएगी तब तक देश, समाज या गांव कहीं की भी परिस्थिति बदलने वाली नहीं होती। कभी भी किसी भी परिवार, परिवार का ही बड़ा रूप संसार होता है, तो परिवार हो या संसार हो, इसको सुंदर बनाने के लिए सबसे पहले इसको चलाने वाले लोगों को की नीयत पवित्र होनी चाहिए। आज जब तक पवित्र नीयत नहीं होगी, न परिवार अच्छा बनेगा न संसार अच्छा बनेगा।
विधायक जी, जैसे देखा जा रहा है हमारे देश में शिक्षा का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, परंतु सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में अध्यापक नहीं, इसका क्या कारण है?
अब इसमें तो मैं स्पष्ट रूप से कह सकता हूँ, मैं भी चूंकि शिक्षक रहा हूँ, कि भारत की विडंबना ही या दुर्भाग्य ही कहा जाए कि प्राइवेट स्कूलों में तीन हज़ार रुपया पाने वाला शिक्षक आठ घंटा पढ़ाता है और पचपन हज़ार रुपया पाने वाला शिक्षक इतना अपना नैतिक उस उन लोगों का भी स्तर नीचे हो गया है कि वो दो घंटा पढ़ाने भी प्रसन्न मन से पढ़ाना नहीं चाहते। अब शिक्षक और समाजसेवी को भी कोई अब बलपूर्वक काम नहीं कराया जा सकता। जब तक उनके पास समाज और देश के प्रति चिंता नहीं होगी, संस्कार नहीं होगा, तब तक अपने काम को नहीं कर सकते। मैं तो कहता हूं कि जिस समाज का शिक्षक, समाजसेवी और अधिकारी भ्रष्ट हो जाते हैं, उस समाज को पतित होने से कोई रोकने वाला नहीं। इन तीन ही, ये तीन ही इम्प्रेसिव पर्सनालिटी होते हैं। इम्प्रेसिव पर्सनालिटी जो प्रेरणा देते हैं, शिक्षक भी, समाजसेवी भी और अधिकारी भी। समाज इसकी इनकी नकल करता है। इन तीनों पर विशेष निगरानी होनी चाहिए और निगरानी का माध्यम यदि कुछ है तो समाज को होना चाहिए। और समाज, चूंकि समाज भी, समाज भी जितना चाहिए अच्छे काम के लिए जो है खड़ा होने के लिए तैयार नहीं, इसीलिए आज अधिकारी भी भ्रष्ट हैं। मुझे कहने में चक नहीं है, अभी जितना योगी जी के दस महीने हो गए कार्यकाल के, सुधार हुआ है, इसमें निस्संदेह सुधार हुआ है, लेकिन जो एक संस्कार दस बारह वर्षों का पड़ा हुआ है सपा और बसपा के कार्यकाल का, उस संस्कार से भी अपने को उबार नहीं पा रहे हैं, इससे भी दिक्कत है, लेकिन काफ़ी सुधार हुआ है। मैं तो अपने यहाँ का एक उदाहरण आपको दूंगी, दूंगा पत्रकार महोदया, कि एक हमारे पीएचसी पर, हॉस्पिटल पर केवल मेरे निगरानी के कारण दस महीने में एक लाख बत्तीस हजार लोग हॉस्पिटल में गरीब लोग दवाई कराए।
केवल अब देखिए, एक आदमी के केवल कर्तव्य बोध होने से समाज को इतना भला हुआ। और उसी पीरियड में एक साल में सपा के राज में मात्र इक्कीस हजार लोग दवा कराए थे उसी हॉस्पिटल में। ये अभी तक का रिकॉर्ड है। तो ये व्यक्ति परिवर्तन से व्यवस्था परिवर्तित हो जाता है। तो निश्चित रूप से योगी और मोदी के जमाने में वन होगा, परिवर्तन होगा, परिवर्तन हो रहा है। आज वही देश था जो दुर्बल देश गिना जा रहा था, आज सबल देश के रूप में देखा जा रहा है। आज वही देश है जिसको चाइना जो है बोली पर हड़का देता था, आज हमारे सैनिक लातों से मारकर उसके सैनिक को 300 मीटर पीछे खदेड़ दे रहे हैं। आज वही देश है, आज वही देश है कि पाकिस्तान की भड़की पर जो सब लोग डरते थे, आज एक गोली का जवाब 10 गोली से दिया जाता है। ठीक है, सुधार हो रहा है, आगे भी प्रगति होगी, यही हमारा नियत है, हम तो यही समझ रहे हैं।
विधायक जी, जैसे देखा जा रहा गांव में हॉस्पिटल नहीं है और डॉक्टर नहीं है, इसका क्या कारण है?
देखिए, इसमें भी पत्रकार महोदया अभी काफ़ी सुधार हुआ है। अभी 2000 भर्ती चिकित्सकों की हुई है। पिछली सरकार में किसी का कोई चिंतन ही नहीं था। आज पहली बार हम बिल्कुल प्रसन्न मन से कह सकते हैं कि योगी के मुख्यमंत्री नेतृत्व में जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं सिद्धार्थ जी, प्रत्येक जिले की चिंता किए हैं। भाई, प्रदेश के मुखिया का धर्म है कि परिवार में जो भी साधन संसाधन उपलब्ध है उस संसाधन का बंटवारा परिवार के प्रत्येक व्यक्ति पर करना चाहिए, प्रत्येक जिले पर करना चाहिए। अब वो नीति लागू है भाजपा के कार्यकाल में। अब कुछ दिन में सुधार हो जाएगा। अभी तीन दो हज़ार भर्ती हुई है और भर्ती करने वाले लोग हैं। पहले की अपेक्षा आज आप देखती होंगी, आप लोग भी समाज में हैं तो अनुभव करती होंगी आप, निश्चित रूप से कुछ जरूर सुधार हुआ है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन पहले की तुलना में सुधार हुआ है। तो इस सुधार का क्रम यदि चल रहा है तो हो सकता है कि हम धीरे धीरे शत प्रतिशत सुधार की तरफ बढ़ जाएं।
विधायक जी, आपके हिसाब से गांव में ऐसी क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए जिससे कि लोग खुशहाल जिंदगी जी सकें?
बिल्कुल मान, गांव में सबसे पहला काम होना चाहिए किसी भी समाज, परिवार या संसार में, तो कहता हूं बार बार, तीन चीज पर विशेष ध्यान होना चाहिए। पहला काम होता है चिकित्सा। चिकित्सा, स्वास्थ्य रहेगा तभी शिक्षा और सुरक्षा की बात आदमी करता है। दूसरा चिंता होनी चाहिए शिक्षा पर, चिकित्सा, शिक्षा, और तीसरे नंबर पर प्रशासनिक व्यवस्था, सुरक्षा। तीन मुखिया का धर्म है, नेता का धर्म है, अधिकारी का धर्म है। इन तीन काम के लिए ही समाज के मुखिया कोई भी काम करता है और सबको करना चाहिए। गांव में भी सबसे पहले चिकित्सा की व्यवस्था सुगम हो, तो चिकित्सा की व्यवस्था के लिए तो हमारी सरकार प्रयास कर रही है। उतना ही नहीं, जो अभी व्यवस्था केंद्र सरकार के माध्यम से, मोदी जी के माध्यम से हुआ है 108 नंबर की गाड़ी का, वो बहुत ही सुंदर ढंग से सेवा दे रहे हैं सब।
और यह व्यवस्था यदि लागू रही और नियतपूर्वक काम करते रहे लोग, तो कोई भी व्यक्ति चिकित्सा के क्षेत्र में भी पीछे नहीं रहेगा। दूसरा है शिक्षा। शिक्षा के क्षेत्र में मेरी तो अपनी मान्यता है, शिक्षक को प्रेमपूर्वक, संस्कारपूर्वक, और नहीं तो सरकार के पास दंड का भी विधान है, दंड भी व्यवस्था रखनी चाहिए कि जो भी शिक्षक कर्मठता का पालन नहीं करता, अपने नैतिक कर्तव्यों का पालन नहीं करता है, तो उसको जो भी व्यवस्था हो उसके लिए बाध्य करना चाहिए, क्योंकि शिक्षा के माध्यम से ही कल का राम बनेगा, कल की कौशल्या बनेगी, कल की कोई संस्कारित बेटी बनेगी। शिक्षा नहीं होगा तो पशुता का समाज बहुत दिन तक टिकाऊ नहीं होता है। इसलिए शिक्षा पर ध्यान देना चाहिए, गाँव में शिक्षा हो। और तीसरा है सुरक्षा। सुरक्षा के मामले में भी पुलिस प्रशासन की मुस्तैदी जितनी अभी होनी चाहिए, जितना टाइट होना चाहिए, अभी निसंदेह नहीं है, लेकिन पहले की तुलना में बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, पहले की तुलना में बहुत अच्छा है, यही वो है। और, और मैं तो कहूँगा कि हमारे मोदी जी को धन्यवाद सब लोग आप लोग दीजिए कि पहला ऐसा अवसर है भारत की धरती पर जब देवालय की चिंता कोई करते थे लोग, तो उसके पहले देवालय के पहले शौचालय की चिंता हमारे मोदी ने किया है। शौचालय जब पवित्र होगा, बढ़िया होगा, हमारी कोई भी बेटी बहन, हमारी माँ, समाज और गांव की कुल की प्रतिष्ठा होती है। जब प्रतिष्ठा सड़कों पर होगी तो कौन सा सभ्य समाज की कल्पना आप कर सकते हैं। तो हमारे मोदी नेता, मोदी जी नेता ने पहला ही चिंतन किया कि हमारी बेटियां, हमारी बहुएं, हमारी माताएं, माताओं की प्रतिष्ठा सड़क पर न हो, खुले मैदान में न हो, और उसके लिए व्यवस्था उन्होंने दिया कि बारह हजार रुपया शौचालय बनाने के लिए इतना बड़ा संकल्प लेकर के हमारा नेता मोदी चल रहा है। चिकित्सा के क्षेत्र में भी देखिए, असली मुखिया का धर्म मोदी जी पूरा कर रहे हैं। भले कोई विपक्ष वाले कुछ भी कहें, उनके पास चिंता भी नहीं, चिंता भी नहीं है। नहीं तो दूसरा चीज चिकित्सा के क्षेत्र में बहन पत्रकार महोदया, पहला ऐसा देश हुआ है ये भारत, मोदी का चिंतन, जब प्रत्येक परिवार को पांच लाख रुपए की हेल्थ सिक्योरिटी प्रदान किया है। आपको, आप लोगों को मालूम होगा ना, लागू हो गया, हेल्थ सिक्योरिटी प्रदान कर दिया गया। सरकार उसका एक हजार रुपया प्रत्येक परिवार का किस्त जमा करेगी, और कोई भगवान न करे, कोई इंजेक्शन और कोई दवा शौक से नहीं खाता है, दुर्दिन में ही खाता है। तो दुर्दिन जो है व्यक्ति की लाचारी होती है, विवशता होती है, संकट होता है। तो संकट के क्षणों को याद करके जिस नेता ने इतना बढ़िया और इतना बड़ा चिंतन किया है कि प्रत्येक परिवार को, भारत के प्रत्येक परिवार को पांच लाख रुपए का हेल्थ सिक्योरिटी प्रदान करके जोगी मोदी जी ने प्रमाणित कर दिया कि भारत में गरीबों की चिंता करने वाला यदि अकेला कोई नेता है सत्तर वर्षों बाद, तो हमारे आदरणीय मोदी जी हैं, दूसरा कोई नहीं। अभी दूसरा भाजपा में मैं नहीं कह सकता हूं, उनको छोड़ करके पहला व्यक्ति वही है, और किसी ने नहीं किया। भाजपा की भी सरकार पहले थी, लेकिन इतना बड़ा चिंतन, इतना बड़ा निर्णय कोई लिया नहीं था कि अब गरीब आदमी को जो दो लाख रुपए के लिए हमको प्रधानमंत्री को से तो, तो मुख्यमंत्री को से जाना पड़ता, दौड़ा पड़ता था, अब प्रत्येक व्यक्ति जो है इंश्योर्ड हो जाएगा, प्रत्येक परिवार पांच लाख की दवाई के लिए इंश्योर्ड हो जाएगा, तो कहीं भी अपनी दवाई कराएगा उसको सरकार भरपाई उसकी करेगी। इतना बड़ा चिंतन किया है। तो शिक्षा और चिकित्सा शिक्षा के क्षेत्र में भी आप अभी पढ़ी होंगी कि हमारे नेता मोदी जी धर्म से ऊपर उठ करके अल्पसंख्यक बाहुल्य इलाकों में महिलाओं की शिक्षा के लिए हमारा नेता पहला महीना दो हज़ार बारह उत्तर प्रदेश में प्रत्येक, प्रत्येक जो है मुस्लिम इलाकों में महिला इंटर कॉलेज खुलने जा रहे हैं, मुस्लिम इलाकों में। ये पवित्र चिंतन का ही लक्षण है। तो शिक्षा, चिकित्सा और सुरक्षा के मामले में तो आप देख ही रही हैं कि लगभग हजारों इनकाउंटर हुए। आज की परिस्थिति यह है कि हालांकि कोई भी राजा होगा, कोई भी नेता होगा, चाहे कोई भी व्यक्ति होगा, विपरीत परिस्थितियां हमेशा बनी रहेगी, इसमें न का सवाल नहीं है। यदि अच्छे लोग आते हैं, राम भी रहे थे तो रावण का भी पदार्पण था, तो ईमानदार लोग होंगे तो चोर भी होंगे, ये तो क्रम बना रहेगा। लेकिन नेता का नियत होनी चाहिए कि हम बढ़िया से सुधार करें, उस पर कंट्रोल करें और उसके लिए कंट्रोल करने का प्रयास करें। तो तीनों क्षेत्र में हमारा सरकार काम कर रही है बहन। हमको उम्मीद है कि भगवान चाहेगा तभी तो एक वर्ष में अभी समझने में लगा होगा जोगी जी को। हमको लगता है कि आगामी दो चार पांच महीने में समाज बोलने लगेगा कि जोगी का राज है, भगवान राम का राज्य है, राम राज्य है, इसमें कोई दोरा नहीं है। किसी गुंडे और माफिया की हिम्मत नहीं होगी कि किसी बहन बेटी की तरफ उंगली उठा दे। ये ऐसी परिस्थिति हमारी सरकार बनने जा रही है। ये सरकार का धर्म भी है। बोलिए।
कई प्रदेशों में किसानों के लिए बिजली फ्री है, लेकिन उत्तर प्रदेश में इसकी कोई खास वजह?
हाँ, इसमें भी पत्रकार महोदया मैं कहूँगा स्पष्ट रूप से, मान लीजिए कि अलग-अलग प्रदेशों की अलग-अलग भौगोलिक परिस्थिति है। उत्तर प्रदेश आबादी की दृष्टि से बहुत सघन बाईस करोड़ की आबादी का प्रदेश है। ऐसी परिस्थिति और बहुत ही अभी पंद्रह वर्षों में इस प्रदेश के लोगों ने इतना स्तर गिरा चुका है समाज का कि उसमें किसी को काम करना कठिन होता है। आप परिवार चलाती होंगी, छोटे परिवार के आप मेंबर हैं, कहीं ना कहीं होंगी, तो मान लीजिए हर आदमी अपने हिसाब से, आज अपने हिसाब से आप पढ़, पढ़ रही हैं, आज अपने हिसाब से अपने भाई को पढ़ा रही होंगी, आप भी अपने अपने हिसाब से अपने माता पिता की सेवा भी कर रहे होंगे। यदि हम चाहेंगे कि बॉम्बे के अमिताभ बच्चन की तरह से सेवा कर लें और खूब फैशन कर लें तो संभव नहीं है, क्योंकि हमारी उसी स्थिति नहीं है। तो ठीक उसी प्रकार उत्तर प्रदेश की जो हालत है, आर्थिक स्थिति है, उस आर्थिक स्थिति के आधार पर जो काम हमारे बिजली के क्षेत्र में भी हो रहा है बहन, आप लोग देखते नहीं होंगी कि पहले, पहले यही सरकार थी कि चौबीस घंटा बिजली मिलती थी, नहीं मिलती थी। कोई कहे, हृदय खोल के कोई कहे, देहातों में अठारह घंटे बिजली कभी मिलती थी, हम लोग को मिल रहा है। तो इसमें भी हम गुणवत्तापूर्वक कह सकते हैं कि इससे बढ़िया सुधार करने की क्षमता किसी में नहीं है, क्योंकि हमारे नेताओं की नीयत पवित्र है। नीयत पवित्र होता है तो भगवान भी मदद करता है। आज चार रुपये पंद्रह रुपये से हम वही बिजली जो छह रुपये पैंतीस पैसे खरीदते थे लोग यूनिट, लेकिन ईमानदार नेतृत्व के कारण वही रेट घट गया। जिससे हमको खरीदना है उससे बार्गेन हम बात किए तो उसने कहा कि नहीं हम इतने पर दे देंगे। तो इसके बीच का पैसा क्या होता था? इसका मतलब बीच के पैसे भी बिचौलिए खा जाते थे। आज चार रुपये पंद्रह पैसे यूनिट के हिसाब से बिजली खरीदते हैं और एक रुपये दस पैसे के हिसाब से देते हैं। तो हम सुधार के क्रम में बढ़ रहे हैं, हो सकता है कल फ्री भी कर दें। आज किसानों का छत्तीस हजार करोड़ रुपया माफ कर दिया, हम ही लोगों ने माफ किया, भाजपा ने ही माफ किया है। तो नियत की पवित्रता चल रही है। अब कब तक सुधार इसमें होगा तो ये भी तो गारंटी हम लोग नहीं दे सकते, हम व्यवस्था के क्रम में भी हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हमारे नेताओं का प्रयास सफल है और उदार है, निष्पक्ष है, पारदर्शी है।
हमारे चैनल के माध्यम से आप गांव को क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं मोहन आपके चैनल के माध्यम से गांव को संदेश यही देना चाहूँगा कि गांव के बंधुओं से मेरी प्रार्थना है कि मोदी जी द्वारा चलाए गए जो भी योजनाएं हैं उसका लाभ उठावें। यदि देवालय जा मंदिर जाने के पहले सबको सबको मैं अपील करता हूं कि मंदिर जाने के पहले चिंता ये करना चाहिए कि देवालय के पहले शौचालय, आज सब लोग अपने अपने घर में शौचालय बनावें तो आधा तो समाज ऐसे ही संस्कारित हो जाएगा। शौचालय का निर्माण हो और शिक्षा के क्षेत्र में भी जो भी स्थानीय हमारे बुजुर्ग हों, अभिभावक हों, अपने अध्यापकों से आग्रह करें, जो नहीं पढ़ाने वाले आग्रह करें। उसके बाद भी कोई नहीं मानता है तो प्रशासनिक कार्रवाई के लिए भी समाज के लोगों को खड़ा होकर के अनुशासनात्मक कार्रवाई करवाने का प्रयास करना चाहिए। मैं गांव के लोगों को यही संदेश दूंगा कि जो अपना अधिकार हो, अधिकार के लिए आग्रह करिए, आग्रह न मानने वाले के पास दुराग्रह करिए, उसके बाद भी नहीं कोई मानता है तो लड़िए, अधिकार अपना लेना चाहिए आदमी को।
तो ये थे बलिया से भाजपा विधायक सुरेंद्र नाथ सिंह। आगे आपको और रूबरू कराएंगे जनप्रतिनिधियों से। तब तक के लिए दिव्यांशी दीजिए इजाजत। नमस्कार।